तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्रूड ओल की इंवेंटरी डे पे क्या स्राटजी हम यूज करके बहुत अच्छे प्रॉफिट बुक कर सकते हैं और दोस्तों मैं आपको चैलेंज कर सकता हूं कि अगर आप यूट्यूब पे अगर आप सर्च करें तो आप को इंवेंटरी डे के ओपर कोई भी स्राटजी नहीं मिलेगी जो आपको प्रॉफिट बुक करके दे सके तुम आपको एक चीज बिल्कुल क्लियर कर देता हूं कि यह बहुत ही मुश्किल है कि इंवेंटरी डे के ओपर कोई स्राटजी काम करें यानि कि इंवेंटरी डे प सकता है और हो सकता है आपको एक बड़ा profit मिल जाए तो क्या कोई ऐसा तरीका है कि जब आपको पता ही है कि inventory time के उपर जो है market का price जो है वो बहुत अच्छी जो है छलांग लगाता है तो क्या उस छलांग लगाए हुए पैसे को हम कमा सकते हैं तो आज किस वीडियो में आपसे इसी एक trick की बारे में बात करूंगा जो आप implement करके बहुत ही अच्छी returns यहां से निकाल सकते हैं मगर आपको यह धियान रखना पड़ेगा कि जरूरी नहीं है कि हर inventory day के उपर या जो trick है वो implement हो कुछ trick नहीं है simple जो है कुछ basic information है अगर वो आप अपने दिमाग में daily रखें तो आप even inventory day पे भी नहीं बाकी जो महीने में एक या दो दिन आपके ऐसी आएंगे ही आएंगे वहाँ पर आप 100-200 point आप easily यहां से कमा सकते हैं तो चलिए time ना waste करके आपको सबसे पहले rules की बात करूं तो दोस्तो rules जो भी हम अपनी trade setup करेंगे तो हम market depth को देखेंगे और market depth को देखेंगे क्या market depth में buy और sale के बीच में double का difference है यानि कि अगर sale side में 1 रुपा है तो क्या buy side के अंदर 3 रुपे हैं यानि कि 1-2 का ratio क्या maintain है अगर 1 side 2000 रुपे है तो क्या दूसरी side 4000 रुपे minimum है तो इस तरीके से हम जो है देखेंगे अगर इस तरह की situation है even buy even mega load में भी और mini load में भी तो हम जो है definitely बिना सोचे समझे current market price पे buy और sale करेंगे और profit book की बात करेंगे तो जब दोनों buying और sale के जितने भी buyers है और seller जितने भी है उनकी quantity जब same हो जाएगी 1-2-1 ratio आ जाएगा तो हम market से निकल जाएगे या फिर आप 100-800 points अगर आप कमा चुके हैं 80 points आप कमा चुके हैं तो अगर आप उसके साथ satisfied हैं तो आप वहां से निकल सकते हैं तो चलिए आपको मैं screen पर दिखाता हूं कैसे काम करता है तो आपको जाद अच्छे से समझ में आएगा तो देखिए सबसे पहले तो जिन लो loss statement को जो है अब्सर्व करती है और लोगों को publish करती है share market में कि हमने last three months में जो quarter था हमारा यह हमारा profit में गया है loss में गया है कितना धंदा हमने इसमें किया है और कितना पैसा हमने कहां कहां invest किया कहां से कितना आया है तो पूरा revenue model है वो share करते हैं उस हिसाब से जो है लोग उसकी जो है उस statement को देखके उस पर trust करके और अगर उनको लगता है कि हां company ने पिछले quarter में अच्छा profit किया है तो हमें पैसा लगाना चीए तो लोग उसी हिसाब से उसका जो है shares खरीते हैं इन सब चीजों को देखके तो ऐसा ही inventory day भी basically हर Wednesday को रात को 8 बजे होता है अगर को कोई ऐसी कुछ इस तरह की घटनाएं होती है चुटी लगा लीजिए या कोई और तो ही यह shift होता है अगले दिन के ओपर ठीक है तो अब inventory भी आप यही कहेंगे कि जो भी लेखा जोका है आपका profit and loss का जितनी भी सारी companies हैं वो सारा share करती है open market में और अगर मान लीजिए company य हुआ है पिछले एक हफते के जो भी हमने जो supply किया है तो market जो है वो एकदम से ऊपर की तरफ भागती है ताकि लोगों को यह लगता है कि हाँ जो है production अच्छा हो रहा है और तेल की कीमते क्योंकि ज्यादा production होगा तो तो तेल की कीमते डाउन जाने के असार है तो इस तरह क कि जो news है basically यह impact करती है लोगों के दिमाग में और price में fluctuation हो जाता है अब देखिए दूसी चीज़ यह इसी तरह से negative भी हो जाता है अगर production कम है या कोई ऐसा कुछ impact हुआ है पिछले हफते में उसकी वेसे production रुका है तो इसका एक negative impact भी market में चला जाता है उससे price नीचे आन काम करेगी तो देखिए जैसी कि आप जानते हैं कि आज जो है संडे स्टेडे स्टेडे को market open नहीं होती तो market depth तो हम नहीं देख सकते एवन अगर हम आपको जरूदा कर दिखाऊं open करके तो देखेंगे अगर आप mini के अंदर देखेंगे आप तो देखेंगे जिरो जिरो है तो यहाँ पर आपको कुछ idea नहीं आपाएगा तो इसलिए मैंने एक image जरूदा की internet से जरूदा की website से ही open की है ताकि आपको समझ में आए तो देखिए इसमें simple strategy जो है आपको सबसे पहले क्या करना है आपको mega load जो है उसका भी आपको market depth open कर लेना है और आपको mini का भी कर ल अगर आप यहाँ पर नहीं भी देख पा रहे हैं तो आप direct NAC की website पर जाके वहाँ पर जाके और भी बहुत सरी टर्मिनल से हैं जहाँ आप direct जाके market depth check कर सकते हैं तो आप simply क्या करना है देखिए हमें आपको जैसे कि पता ही है market में जो bits होती है यह होते है buyers number of buyers कितने है और क दोनों में difference कुछ नहीं है यह mini load है mega load है price हमेशा रहता है तो आप जैसे यहाँ पर देखेंगे तो price के अंदर कितना fluctuation आ चुका है यानि कि आज-ाज के दिन में market जो है plus 3.47% जो है market already move हो चुकी है यानि कि upward direction में तो यहाँ से देखिए आपको पैसे पता चलेगा आपको ब नहीं होता मगर आप बिल्कुल देख सकते हैं यहाँ पर अगर market 3.47% बढ़ी है जो कभी कभी ही बढ़ती है जैसे कि आप जानते है महिने में एक या दो बार hardly आप नीचे देखिए जैसे कि मैंने आपसे कहा कि जो total number of buyers या sellers जो भी है जो offer कर रहे हैं अगर उन में one is to two का ratio है तो आप बिना कुछ सोचे समझे आप बाया सेल करेंगे ठीक है और आप दो आपको दोनों में करना एक में नहीं करना है ठीक है एक में आपको नहीं करना आपको दोनों में करना है तो आप देखिए यहाँ पर देखिए मान लीजिए real time market है live चल रही है market जैसी आपने दे क्योंकि बायर साइड में ज्यादा बायर्स हैं तुरंट बाय करेंगे अब आप नीचे भी देखा होगा यहां पर सिरल 2000 कुछ आपके सेलर हैं यहां पर बायर्स 11,000 है तो यह तो डूगने से भी ज्यादा हो गया आप बिना सोचे समझे तुरंट की तुरंट बाय कर बहुत rocket की speed से एकदम से वह उपर fluctuate करेगा, तो जैसे कि आप जानते हैं कि आप fluctuation देखेंगे, इसमें बहुत जादा है, क्योंकि market already 3.47% भढ़ चुकी है, मगर गाईज अगर यही आप एक परसेंट के पास या आधे परसेंट पर अगर आप देखते, तो यह ratio जो है इतना नहीं होता, यह तकरीवन वही 1 to 2 का ratio इधर maintain हो रहा होता, और अगर आप उस position पर जाके, मतलब buy or sale जो भी करते, इस situation के साब से जिस तरह से buyers side ज़्यादा है, तो आप ने buy किया और आपका price भढ़ गया, तो उस time अगर आप करते तो आप खुद ही समझ जा रहे हैं कि अगर नहीं बनेंगे और अपना नुक्सा नहीं करेंगे, अब होता क्या है कि inventory day के उपर कुछ जो professionals लोग होते हैं, उनको यह चीज पता है, तो वो इससे benefit उठा लेते हैं, मगर क्या होता है कि market में जो बहुत बड़े-बड़े FIS हैं, जितने भी banks हैं, financial institutions हैं, यहां बहुत सारे अगर सिरफ mega के load को देखोगे, या फिर सिरफ आप mini के load को देखोगे, तो होगा क्या, कि for example आप mega में trade कर रहे हैं, तो आप देखेंगे, यहां तो ratio बन गया, यह तो double हो गया quantity, मगर जैसे ही आप buy करेंगे, उसके थोड़ी दिर बाद price उपर जाने की जगा क्या होगा, नी अगर आप उनको chart दिखाएंगे, analysis अगर वो करेंगे चीजों को, तो मैं आपको guarantee दे सकता हूँ कि तीनों दोस्त आपके एक तरीके से ही सोचेंगे, अगर आप तीनों से पूछोगे कि आप इस chart को देखके, इस pattern को देखके, क्या करने वाले हैं, buy या sale, तो तीनों का answer buy य जो different जाते हैं, क्योंकि हम base दोते हैं, indicators पे, analysis पे, तो सबका दिबांग उसी तरीके से चलता है, क्योंकि हमने सीखा ही उस तरीके से है, तो सबने एक ही चीज़ सीखी है, इसलिए हम one direction में ही जाते हैं, उसी का जो फाइदा है, दूसरे लोग उठाते हैं, क्योंकि उनको प terminals हैं, वो उनको allow करते हैं, कि वो 100-100 रुपे भी नीचे buy or sell कर सकते हैं, तो होता क्या है, friends, for example, मान लीजिए, यहां लगा, आप लगा के चलिए, for example, यह लगा लीजिए, अब जैसा कि आप देख रहे हैं, कि यहां पर total number of buyers हैं, वो 4864 है, यहां पर 1518 है, अब मान लीजिए कोई भी professional trader है, वो बहुत बड़ा trader है, तो वो पता क्या करेगा आपको पागल बनाने के लिए, यहां पर, यहां पर कम से कम 2-5,000 quantity क्या करेगा, वो buy करेगा, कितना नीचे, right, वो कहां पर करेगा, कम से कम 100 रुपे के difference पे, वो buy or sell कर देगा, आपको पता ही है कि अगर मान 30,000 orders हैं, यहां पर 4,864 है, तो 1-2 का ratio तो maintain नहीं हो रहा, तो आप क्या सोचेंगे, आप सोचेंगे कि नहीं यार, अभी तो यहां पर क्या है, कि situation नहीं बन रही है, अब होता क्या है कि जो बड़े-बड़े traders होते हैं, यह आपस में मिलके काम करते हैं, यह क्या करते हैं, अब माली जी आपने 2,000 का order लगा दिया, किसी और ने क्या किया, उसने भी 2,000 का order लगा दिया, अब होगा क्या, जैसी वो 2,000 का order लगाएगा, तो यह 4,000 बन गए, अब 6,000, अब देखिए, यह सिरफ 4,854 थे, अब यह होगे 6,518, अब आप इस situation को देखके क्या सोचेंग जो है, बाई की तरफ, सोरी, सेल की तरफ सोचना चाहिए, मगर जब बहुत सारे order जो है, वो सेल की तरफ लग जाएंगे, यह market की depth को देखके, वो क्या करेंगे, जो उनके orders लगे हो है, 100,000 रुपे नीचे, तुरंत की तुरंत अपने 4,000 order जो है, वो cancel करतेंगे, जैसे वै आप जो है, वो धोके में आ जाएंगे, क्योंकि आपने गल्फ direction में trade लगा दी है, यह चीज़ देखके, यह आपने गल्फ direction में चीज़ देखके गल्फ trade लगा दी है, और जैसे ही इसका जो है, क्योंकि उस time में इस तरह की fluctuation आने वाली होती है, उन लोगों को पता होता है तो आपको इतना time ही नहीं मिल पाएगा, market क्या होगी, sale की जगा, buy की तरफ जटके से move करेगी, और आपका पैसा वहाँ से चला जाएगा, मगर होता क्या है कि यह दोनों चीज़े जो है, crude oil में, mini load में, buying load में, normally मैंने observe किया है कि इस तरह का धोका नहीं हो पाता है, दोनों बहुत ज़्यादा quantity hide हो जाती है, जैसा कि आपको पता ही है कि आप अपना सिरफ जितनी भी आप quantity buy करते हैं, तो उसका 10% ही आप show कर सकते हैं, आपके पास यह option होता है, तो जैसे कि mini के अंदर अगर आपको पता ही है, number of quantities बहुत ज़्यादा हो जाती है, और आप उस number of quantity के अंदर सिरफ और सिरफ 10% ही, अगर 10% भी show करते हैं, तो भी बहुत ज़्यादा quantity हो जाती है, तो जो और बहुत सारे जो लोग हैं, वो इस चीज़ को detect कर लेते हैं कि यह जो है fake orders लगे हुए हैं, तो वो वहाँ से बच सकते हैं, मगर आपको पता ही है कि यह जो है, इसके 10 order के बराबर है, तो यहाँ पर जो है orders, quantities जो है कम लगती हैं, और इसको हम नहीं पकड़ पाते हैं, easily, कि यहाँ पर fake orders हमारे लगे हुए हैं, तो friends, जब भी आप order इस तरह का लगाएंगे, तो आप दोनों तरफ की quantity को मिला लेंगे, अगर ratio same बैट रहा है, तो आप definitely आप बि करता सकता हूं, मगर यह आप यहाँ से सीख के, आप एक महीना इसको test कीजिए, आप daily market में तो रहते ही हैं, जब भी आपको इस तरह का ratio दिखे, तो आप paper trade के उपर paper भी कर सकते हैं, कि अगर मैं इस situation के साब से यहाँ पर buy या sale करता, तो आने वाले एक या दो घंटे बाद उसका आप result देख सकते हैं, बिल्कुल definitely देख सकते हैं, और आपको 200% आपको profit होगा ही होगा, क्योंकि मैं इस तरह की strategy जो हैं वो use करता हूं, क्योंकि यह रोज नहीं चलती है, महीने में कुछ बार, कुछ दिन ही ऐसे आते हैं, जिस पर चलती है, मगर यह उस तरह की treat होती है, basically आपके लिए, यह one time treat होती है, कि महीने में अगर आपने एक या दो बारे treat को खा लिया, तो आप जो है, वो हमेशा benefit में रहेंगे, क्योंकि अगर एक treat में आपको 100 point भी मिल गए, तो आप सीधा 10,000 रुपे कमा लेंगे, तो महीने में अगर आपने 2 treat भी अगर यहां से इसके थुरू कमा लिए, अगर 200 point भी कमा लिए, दो बर में, तो आपने, यानि की 20,000 रुपे आपने यहां से कमा लिए, और आपका बहुत अच्छा target जो है, यहां से निकल सकता है, बहुत minimum effort में, तो यह थी intra day के ओपर strategy, जो की, जो है आपकी, मेरे साब से बहुत easy strategy है, आ inventory day के ओपर तो आप खास focus कीजिए, इस market depth के ओपर और बाकी days के ओपर भी आप roughly अपनी नजर रखिए, अगर इस तरह की आपको situation मिलती है, तो आप definitely current market price के साथ buy or sale कर सकते हैं, तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, तो please इसको like कीजिए, और please चैनल को subscribe कर लीजिए और चैनल को अपने friends और family members के साथ share कीजिए, उनको भी यहां से अच्छी खासी information मिल जाएगी, knowledge मिल जाएगी, क्योंकि आप जानते हैं कि हम लोगों की मदद कर रहे हैं, उनका loss कम करने में, और सारी जो information है, knowledge है, वो free में provide करने में, ताकि वो paid services और बहुत सारी चीज़ों लिए वो बहुत पैसा खराब कर रहे हैं, हमारे चैनल के धरूँ वो सब चीज़ फ्री में सीख सकें, so thank you so much, have a nice day, bye bye